नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस पॉड्ट्कास्ट पे आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसी बिमारी के बारे में जिससे लगबख सभी जूज रहे हैं इस बिमारी का नाम है to judge everyone हम अक्सर कभी भी किसी भी चीज़ को देख करके judge करते हैं और इसलिए एक सवाल मेरे दिमाग में आता है कि why do we suffer from this disease why do we suffer from this disease of judging others while growing up in an organic society क्या ये society हमें सिखाती है क्या दूसरे को judge करना हम मां के पेट से सीख के आता है अब कई लोग कहेंगे कि नहीं ये तो मेरा opinion था किसी के बारे में कुछ भी सोच रहे हैं ये तुमेरा हक है मेरा opinion था दोस्तों मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि opinion हर एक चीज़ के बारे में होने के लिए एक चीज़ तो यह है कि एक level of information knowledge education चाहिए लेकिन तर्क के लिए अगर मान भी लें कि यहां ठीक है आपका opinion है तो opinion और judgment में फर्थ होता है दोस्तों opinion होती है हिंदी में इसको धारना कहता है मेरी धारना ये है judgment में तो आप फैसला सुनाता है अब फैसला बिना सामने वाले का पक्ष जाने सुनाया जा सकता है कि कहानी के साथ आप से शेयर करता हूं आज से तक्रीबन कई साल पहले तक्रीबन 2008 में जब मैं पहली बार admission मेरी हुए थी लखनों के law college में तो जो पहली बार में गया मेरे दिमाग में यह था कि लखनों के बार में मेरे भार्ना नहीं थी मेरी society ऐसी थी इस और्गनिक society में बढ़ा हो रहा था जिस तरह की न्यूस में देखता था यह उत्तर पुदेश के बार में मिरे अपीनिन नहीं मेरी मेरी विश्वास था मीरा यह जज्मेंस था उस शह सेमियाट्मेटिक बंदूग चल जाता है तो यह सब कुछ मेरे दिमाग में था जब मैं वहाँ पहुचा तो पहुचकर दोस्तो चार बाग के railway station में पहुचकर मैं मेरे पता जी गए थे चार बाग के railway station पहुचकर मुझे तो actually मैं डर लगने लगा इतनी बड़ी स्टेशन इतने लोग है, सब लोग जो है, मैं ऐसा लगा था कि मैं किसी अंजान जगह पर ही सिर्फ नहीं आया हूँ, बलकि मैं ऐसे और ऐसे सुसाइटी में आके बसा हूँ, एक ऐसे सुसाइटी जिसका रवया मेरी रवया से विल्कुल विपरत है, मैं कोशिश कर करी लखनों में रहा, यह मेरी धारना थी, जितने भी सारी मैंने बताई आपको लखनों के बारे में, और जो लखनों के लोग थे, जो म creamy seven years, मेरे colleagues थे, जो उन्से बात शुरूर ही पहले दो पहले दूसरे दिंगा एक देर महीने तक, तो पहले एक देर महीने तक अंकि भी यए धारना थी बंगाल के लोगों के पती, उनकी धारना ये थी कि बंगाल के लोग काला जादू करते हैं, बंगालस एक कोई आया है तो उसको रेड़ लइट एरिया के बारे में ज़रूर पता होगा, अब इन तमाम लोगों के बारे में जो मैं बात करगा हूँ इनसे मेरे इतनी अच्छी दोस्ती है इनसे मेरे इतना लगाव है इनसे कि पता ही नहीं चलता कि ये बंगाल और उत्तरप्रदेश की जो दूरियां है ये वास्तव में है या नहीं मेरे ही साब से भारना बदली जा सकती है धारना बदली जा सकती है क्योंकि दार्ना बंति है दोस्तों वह बंती है एक्सपेरेश के उपर अनुभव से और कुछ सुझ सुआइग अब ह阼 Iliki एक जासा नहीं होता है और सुनी-सुनाइं बातों पर याकिन करने करने ब나कर फाहिए तो मिरे धार्नाति उत्तरप्रदेश के बारे में कुछ उनकी धार्ना थी बंग濫 केखे लेकिन जब पांच साल से ज़ादा उत्तरप्रदेश्ट में बताने के बाद मैं मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि मैं इस शहर को मिस करता हूँ लखनो को मिस करता हूँ अपने दोस्तों को मिस करता हूँ वो सारे दोस्त जो मेरे लिए कभी rough हुआ करते थे वो सारे seniors जो कहते थे कि मुझे काला जादु आता है सब को मिस करते है और ये जो bonding बनी है, ये जो emotional bonding बनी है, ये मेरा नुभव है, judgment नहीं तो इस छोटी से कहानी के साथ मैं सर्फ यही चीज़ बताने वाला हूँ कि बेशक आप अपना वह एक opinion बना सकते हैं लेकर फैसला मत सुनाइए, महां जाएए, मिलिए, बात करिए, लोगों कुछ सीखिए, समझिए, फैसला सुनाने कहाख हमारा है ही नहीं, वह हमारा काम नहीं तो यह एक नोट था मेरे जीवन के किस्सा जो मैं आपके साथ शेयर करना जाता था, I hope आपको यह podcast अच्छा लगा हो, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, thank you